कि मैं एक फिक्स कैपिटल से trade करती हूँ और उसमें से जो भी प्रॉफिट निकलता है तो वो साइड में रखते जाती हूँ। कैपिटल मैं तब तक इंक्रीज नहीं करती हूँ और शायद हार्डली कभी इंक्रीज करती हूँ, लेकिन जब तक जो मेरा कैपिटल डिप्लॉयड है उसका फोर टाइम्स प्रॉफिट नहीं निकल जाए तब तक मैं कैपिटल इंक्रीज नहीं करती हूँ। हेलो फ्रेंड्स, आप लोग के डिमांड रिक्वेस्ट पे एक और video, money management and stop loss in options. सिर्फ Stoploss ही क्यों, target क्यों नहीं? तो मैं ये तीनों चीज़ कवर करती हूँ। एंड एक और काम किया इस बार मैंने आपके लिए कि Option Chain का एक स्क्रीनशॉट लिया है कुछ वीकडे लाइव मार्केट से, प्रैक्टिकल लाइव मार्केट से स्क्रीनशॉट लिया है टू एक्सप्लेन यू। हम ऑप्शंस बाय करते हैं या सेल करते हैं, लेकिन हमारा हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट होता ही नहीं है। अगर हम सिक्सटी भी पहुंच जाएं तो बहुत अच्छा है, बाकी फोर्टी के लिए Stoploss है और सिक्सटी के लिए targets बड़े रखें तो और मज़ा आएगा। एनीवेज, तो सबसे पहली बात, Money Management या Stoploss जो भी कहें, मेरा जो स्टाइल है वो सबसे पहला ये है कि मैं एक फिक्स कैपिटल से trade करती हूँ और उसमें से जो भी प्रॉफिट निकलता है तो वो साइड में रखते जाती हूँ, because लॉस भी तो होता है, तो वो लॉस उसी से भरते हैं और फिर से trade करते हैं, प्रॉफिट निकालते हैं। कैपिटल मैं तब तक इंक्रीज़ नहीं करती हूँ और शायद हार्डली कभी इंक्रीज़ करती हूँ, लेकिन जब तक जो मेरा कैपिटल डिप्लॉयड है उसका फोर टाइम्स प्रॉफिट नहीं निकल जाए तब तक मैं कैपिटल इंक्रीज़ नहीं करती हूँ। हाँ, ये बात ताज्जुब वाली है, लेकिन मुझे अपनी trading कंटिन्यू रखनी है। सबसे बड़ी बात, मैं हर वीडियो में कहती हूँ कि मुझे थर्टी सेवन, थर्टी एट ईयर्स हो गए and my biggest achievement is कि मैं आज तक मार्केट में हूँ और मेरा ऐसा मानना है अब तक मार्केट में होना is not a small thing. और इसमें मैंने बहुत से डिसिप्लिन सीखे हैं। मुझे रिंग टाइम में भी ब्रोकर्स लोगों ने बहुत कुछ सिखाया।
डिसिप्लिन्स, इमोशंस, इन सब के बारे में सिखाया, लेकिन मैंने कभी ध्यान नहीं दिया। यू नो ना, यंग ब्लड नहीं सुनते हैं, जोश अलग ही रहता है। लेकिन जैसे जैसे मार्केट ने सिखाया, अब मार्केट कैसा सिखाता है वो तो आप सब जानते हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। बहुत हाई फीस लेता है, इतनी हाई फीस लेता है कि आदमी अगर सीख ले तो बहुत अच्छा है। तो जब इतनी हाई फीस दी तो ये समझ में आया कि कैपिटल इंक्रीज़ ना करें और प्रॉफिट इंक्रीज़ करते जाएं और प्रॉफिट साइड करते जाएं। प्रॉफिट जो है वो कैपिटल से जब तक चार गुना ना हो जाए बड़ा, तब तक कंटिन्यू रखें। हो सकता है उसको दो साल लगे, तीन साल लगे, चार साल लगे, पाँच साल लगे, दस साल लगे, जो भी लगे, that is totally different. First money management मेरा यही है। और जो कैपिटल मेरे पास है वो मैं एक साथ डिप्लॉय भी नहीं करती हूँ। स्टार्टिंग से सर्टन पोर्शन टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट डिप्लॉय करती हूँ, क्योंकि अगर बाई चांस लॉस हो गया तो अगले महीने के लिए भी कुछ चाहिए। तो ये जो है मेरा एकदम सिंपल फंडा है Money Management का। एक साथ पूरा कैपिटल कभी डिप्लॉय नहीं करती। अब आते हैं सेलिंग ऑप्शंस में। हम सब ये जानते हैं कि सेलिंग ऑप्शंस में अनलिमिटेड रिस्क है। मैंने बहुत लोगों से सुना है कि सेलिंग ऑप्शंस में ही हम Stoploss लगाते हैं, बाइंग ऑप्शंस में नहीं लगाते हैं। क्यों भाई, बाइंग ऑप्शंस में Stoploss क्यों नहीं लगाते हो?
क्या आप भी Jyoti Budhia Mam से एंड टू एंड Trading पढ़ना चाहते हैं? If yes, then I have something very exciting to share with you. हमने Jyoti Budhia Mam के साथ रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है दी Jyoti Budhia लर्निंग पाथ। इस लर्निंग पाथ में आपको jyoti ma'am के सभी कोर्सेज का एक्सेस वन गो में मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस लर्निंग पाथ में technical analysis, options trading, open interest based trading और मैम के बाकी सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं। And you know the best part, अगर आप इंडिविजुअली इन कोर्सेज को बाय करते हैं तो आपकी फीस कुछ 1600 टू 2000 के बीच होंगी। But if you buy this learning path, you'll get it for only 999. Isn't that exciting? तो आज ही इस लर्निंग पाथ को सब्सक्राइब कीजिए और jyoti ma'am से Trading सीखिए। Now let's get back to the video.
देखिए, जब हम ऑप्शंस बाय करते हैं तो हम क्या कहते हैं, हम दस हज़ार लगा रहे हैं और हमारा एसएल जो होगा वो फाइव के होगा। हम कुछ भी ऐसा एक फिगर रैंडमली लेते हैं और target let us से ट्वेंटी के, राइट? मतलब आप पाँच का रिस्क ले रहे हो और दस का प्रॉफिट ले रहे हो। वन का रिस्क, टू का रिवॉर्ड। ये target है ट्वेंटी के, मतलब दस का प्रॉफिट। लेकिन अगर आपने प्रॉफिट जो है वो ट्वेल्व के में बुक कर लिया और लॉस पूरा गया, अगर आप खड़े रह गए और उसको ज़ीरो कर लिया ऑप्शन को, तो फिर आपका तो पूरा रिस्क रिवॉर्ड चेंज हो जाता है। मतलब रिस्क दस हज़ार का और प्रॉफिट सिर्फ दो हज़ार की, तो तो पूरा आपने गलत बना लिया ना। और यही होता है ऑप्शंस बायर्स लोग अपना कैपिटल ज़ीरो कर देते हैं और कहते हैं कि loss is only up to the premium. मैं कहती हूँ loss is only up to the capital. Now just change this word, loss is only up to the capital deployed. Then अब ये थिंकिंग में फ़र्क पड़ गई। दूसरी बात, जब हम बायर होते हैं, बिकॉज मेरे पास बाइंग की डिमांड बहुत ज़्यादा आई है, बायर्स लोग Stoploss नहीं लगाते हैं और उनकी डिमांड इतनी ज़्यादा है कि हमें ये बताइए कि हम Stoploss कैसे लगाएं। लेकिन सबसे पहले मैं ये बताना चाहती हूँ कि Stoploss क्यों लगाएं। तो फ्रेंड्स, हमने एक शर्त लगाई है कि भाई मार्केट ऊपर जाएगा। भाई हमने इन्वेस्टमेंट तो नहीं की कि डीमैट में शेयर्स लेके रख दिए, एक शर्त लगाई है और शर्त जो है डे बाय डे जैसे जैसे टाइम नज़दीक आती है उसकी प्रोबेबिलिटी ऊपर जाने की या शर्त हमारी जीतने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो डाउन होते जाती है। वैसे ही मार्केट के ऊपर जाने का जो हमने बेट लगाया है या मार्केट नीचे जाने का जो हमने बेट लगाया है और उसकी वजह से हमने जो कॉल बाय किया है या पुट बाय किया है, तो वो भी डे बाय डे उसकी प्रीमियम डिप्रिशिएट हो रही है। अब एक सिंपल बात मैं आपसे पूछूं, लेट्स से अगर कोई आपसे ये कहे कि भैया मैंने 10 लाख रुपीस लोन पे लिया है क्योंकि I am expecting some project, एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट आने वाला है और मैंने 10 लाख रुपए लोन पे लिए हैं, और कब आएगा वो प्रोजेक्ट? बस आज शाम को या कल सुबह या परसों तक आ ही जाएगा, मेरे पास कंफर्म न्यूज़ है। ठीक है, अब आपने वो पैसा भी लोन पे ले लिया कि जैसे ही प्रोजेक्ट आ जाए आप वो पैसा डिप्लॉय कर दो, और वो प्रोजेक्ट नहीं आता है किसी भी कारण से, आजकल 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 हो रहा है। अब क्या करोगे ऐसी स्थिति में? या जो आपका फ्रेंड है जिसने ऐसे पैसे लिए होंगे लोन पे, उनसे क्या कहोगे? यही ना कि एक बार लोन रिटर्न कर दे, जब प्रोजेक्ट आएगा तब देखेंगे। क्यों? अरे पड़ा पड़ा पैसा ब्याज खा रहा है। तो वही तो मैं कह रही हूँ कि पड़ा पड़ा ऑप्शन जो आपने बाय कर रखा है वो रोज ब्याज खा रहा है, वही तो ब्याज का पैसा है और वो डिप्रिशिएट हो रहा है डे बाय डे। रिटर्न कर दो मार्केट को, थोड़ा सा लॉस लेके, इतने दिनों का ब्याज भर के निकल जाओ। जैसे ही मूवमेंट आएगी हम फिर ले लेंगे, किसने रोका है? लेकिन इस उम्मीद पे कि प्रोजेक्ट आएगा, मूवमेंट आएगा, हम ऑप्शंस बाय करके जिंदगी भर, मतलब एक्सपायरी तक बैठ तो नहीं सकते, इसलिए हमें एक Stoploss लगाना ज़रूरी है। तो जैसे हमने बात की, अगर हम चार पाँच दिन में हमें प्रोजेक्ट नहीं मिलता है तो हम उसे रिटर्न कर देते हैं पैसे को। वैसे ही अगर चार पाँच दिन में मूवमेंट नहीं आता है, भाई दिल कड़क करके उस ऑप्शन को स्क्वायर ऑफ कर दो, जो लॉस होना था हो गया, ज़ीरो तो मत करो। इस पीरियड वाले Stoploss को कहते हैं टाइम Stoploss. एक पर्टिकुलर टाइम में इसे दे सकती हूँ, इतने दिन में नहीं हुआ, stop loss hit, I am out. दूसरा Stoploss, अगर मैंने बाय किया है और थर्टी परसेंट, थर्टी फाइव परसेंट जो भी प्रीमियम है वो जैसे ही डिप्रिशिएट हो गया, I will be out. Hundred percent मुझे नहीं देना, ट्वेंटी फाइव परसेंट जितनी आपकी पॉकेट अलाउ करे, बट पूरा कैपिटल ज़ीरो मत कीजिए। मैं तो यहाँ तक सुनती हूँ कि लोग लाखों के ऑप्शंस खरीद लेते हैं, परमानेंट नहीं है, ये ध्यान रखिए। और आपके वो पचास हज़ार, एक लाख रुपए, दस लाख रुपए हो जाएंगे इसी महीने में, ये हो सकता है बाय फ्लूक। एक बात कहना चाहती हूँ, रनिंग मार्केट में थोड़ा सा भी प्रॉफिट आए ना, हम होल्ड नहीं कर सकते, हम कट कर देते हैं, लॉस में हम ज़ीरो तक खड़े रहते हैं। गैप अप गैप डाउन की वजह से कल अगर हमारे फेवर में ओपन होता है और उसमें हमें बड़ा प्रॉफिट आ गया तो बहुत अच्छी बात है, बट रनिंग मार्केट में पोजीशंस को होल्ड करना इज़ नॉट सो ईजी, बहुत डिफिकल्ट है। तो अगर हम प्रॉफिट फास्ट बुक करते हैं तो लॉस उससे भी फास्ट बुक करनी चाहिए। यही बात अब मैं Option Chain से भी एक समझाती हूँ और अब एक कैलकुलेशन उसमें दिखाती हूँ जिससे आपको ये समझ में आएगा कि Stoploss और Target दोनों चीज़ हमें Option Chain में ही मिल जाती है। तो मेरे पास एक Option Chain है जिसकी स्क्रीनशॉट मैंने ले रखी है। अगर आप देखोगे ये उसकी प्राइस है और ये इतने बजे इतने तारीख को लिया गया है, सेकेंड फरवरी मॉर्निंग इलेवन ओ क्लॉक को लिया है, टेन फिफ्टी नाइन और इलेवन ओ क्लॉक, राइट। इसका ही सेकेंड पार्ट है टीसीएस का ये ऑप्शन। एक सिंपल तरीके से बता रही हूँ, हमने फोर्टी वन हंड्रेड का ऑप्शन लिया, जो कि आउट ऑफ द मनी है। तो इसका प्रीमियम क्या है? थर्टी वन रुपीज़, ग्यारह बजे की बात है, थर्टी वन रुपीज़ में हमने ले लिया। अब सबसे पहला काम हम क्या करते हैं कि हम ये कहते हैं कि थर्टी परसेंट या थर्टी थ्री परसेंट हम इसका Stoploss रखेंगे। तो लेट्स से हमने टेन रुपीज़ Stoploss रख दिया, एकदम सिंपल कैलकुलेशन है, टेन रुपीज़ हमने Stoploss रख दिया, जो कि एक लॉट पे सत्रह सौ पचास रुपये होता है। और इस बात को बिल्कुल फिक्स रखिए कि अगर मैंने दस रुपये का एसएल रखा है तो दस का साढ़े दस भी नहीं होना चाहिए, एसएल हिट होना ही चाहिए। एसएल हिट होके Target अचीव हो रहा है, अगर ऐसा होता भी है तो कितनी बार हो जाएगा? एक बार, दो बार, तीन बार, हर बार होता है। तो हमें हमारी स्टडी रिफाइन करनी पड़ेगी। तो हमने क्या पकड़ा? Stoploss ten rupees which is approximately thirty, thirty five, thirty three percent, एक राउंड फिगर में पकड़ लिया। अब हम Target क्या एक्सपेक्ट करते हैं? सबसे पहली बात, हमने ये कॉल लिया क्यों? तो मेरी आदत है सबसे पहले मैं कैश में कॉल बनाती हूँ। तो हमने जैसे प्राइस देखा थ्री नाइन थ्री नाइन, राइट, तो हम इसको थोड़ा सा राउंड में ले लेते हैं, बाय एट थ्री नाइन फोर जीरो। ये रेट में हम बाय करेंगे बिकॉज मुझे लॉन्ग बिल्डअप भी मिला होगा, ओपन लो भी मिला है। ये मैंने ओपन इंटरेस्ट पे एक वीडियो किया हुआ है, आ, लिंक में मेंशन्ड है, आप उसे ज़रूर देखिएगा। तो long buildup with open interest plus open low near by, ये मैंने एक वीडियो बनाया है। उसके बेस पे मैंने थ्री नाइन फोर ज़ीरो में बाय किया है कैश। तो सबसे पहला Stoploss लेटर से हम पकड़ते हैं और इसको डालते हैं थर्टी नाइन हंड्रेड एस एल और Target हम डालते हैं फोर्टी। अब, अब हमने फोर्टी का रिस्क लिया है तो एटी या हंड्रेड का Target पकड़ते हैं। तो हमने Target क्या लिया है, लेटर से फोर ज़ीरो फाइव ज़ीरो, फोर्टी वन हंड्रेड, ऐसा कुछ हम Target पकड़ेंगे और उस बेसिस पे हमने फोर थाउजेंड वन हंड्रेड का ही ले लिया, ये सोच के कि अगर प्राइस चार से पाँच दिन में फोर्टी वन हंड्रेड आ जाता है तो मुझे प्रॉफिट होगा, बीस रुपये का होगा, तीस रुपये का होगा, कितना होगा वो हम देखते हैं।
तो हमारा एक्सपेक्टेशन जो हम बात कर रहे हैं फाइव trading डेज, अगर फाइव trading डेज में मेरा भाव नहीं आता है या max to max seven trading days में मेरा भाव नहीं आता है तो I will be out of the market. मैं ये ऑप्शंस वापस रिटर्न कर दूंगी कि भाई तेरा पैसा पकड़, जब मूवमेंट आएगा फिर से ले लेंगे। तो यहाँ पर एटीएम ऑप्शन क्या है, कॉल ऑप्शन, इसका प्रीमियम है around eighty nine rupees, as simple as that. मतलब यहाँ पे अगर फोर्टी वन हंड्रेड आएगा तो क्या होगा, मेरा फोर्टी वन हंड्रेड का जो ऑप्शन है वो एटीएम हो जाएगा। जब एटीएम आएगा तो मेरा ऑप्शन प्रीमियम क्या हो जाएगा, एटीएम का जो अभी का प्रीमियम है वो प्राइस जब फोर्टी वन हंड्रेड होगा तो ये जो एटीएम अभी है वो ये वाले को एटीएम बना देगा फोर्टी वन हंड्रेड को। मतलब इसकी प्राइस एटी नाइन के करीब हो सकती है, बट, बट, बट अगर पाँच दिन निकल गए तो टाइम वैल्यू भी तो खाएगा। इसलिए लेटर से मैं इसको अच्छा खासा डेप्रिशिएट कर देती हूँ और एटी नाइन को सेवेंटी फाइव बना देती हूँ, राइट। तो क्या ये प्रीमियम की पॉसिबिलिटी है सेवेंटी फाइव की? एक्सपेक्टेशन कर सकती हूँ सेवेंटी फाइव। चलिए अब ये प्रीमियम अगर सेवेंटी फाइव हो सकता है तो थर्टी वन रुपीज़ मेरा पहला जो बाय है उसको मैं कैसे लिखूंगी, एस एल ट्वेंटी या ट्वेंटी वन जो ठीक लगे, लेकिन जो डिसाइडेड है वो डिसाइडेड है। और target, target क्या आएगा सेवेंटी फाइव, और उसके पहले मैं एक बीच में ले लूंगी इन दोनों के बीच का। व्हाट इज दैट, इन दोनों के बीच में फोर्टी फाइव रुपीज़ का डिफरेंस है, तो रफली मैं ट्वेंटी रुपीज़ अप मतलब फिफ्टी के आसपास या फिफ्टी फाइव के आसपास पहला target पकड़ लूँगी। एस एल दस रुपया, target अठारह बीस रुपया, वन इज टू टू का आ रहा है। अब मैं आपको दिखाती हूँ उस दिन ओपन लो था, ये रहा टीसीएस, ये second February open and low, यहाँ पर देखिए और ये डे का है, वन डे, मैं डे में ही देखती हूँ और ये सारा कुछ मैंने ओपन इंटरेस्ट वाले वीडियो में सिखाया है। ओपन और लो ऑलमोस्ट सेम है, ओपन है 3875 और लो है 3872, ऑलमोस्ट सेम है, राइट। इसके बेस पे हमने ऑप्शन खरीदा, कौन सा, 4100 फार OTM। लेट से हमने वही खरीदा। हमारी एक ये मेंटालिटी है कि हम इस तरह से काम करते हैं, चलो मान लिया। और ये चीज़ आप किसी भी स्ट्राइक रेट के साथ कर सकते हो। तो ये हमने किया। अब हमारी जो Target है उसके लिए मैंने क्या किया है, तो देखिए फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो है 6 फरवरी नौ बज के चालीस मिनट, छः फरवरी नौ बज के चालीस minute T C S four double one seven जैसा हमने सोचा था, 4 दिन में प्राइस आ गया। अब आपको ये भी बता दूं कि मैं वही देख रही हूँ, यहाँ पे ये 3580 का प्रीमियम 580 दिखा रहा है, क्योंकि एक ही स्क्रीन में मैं सब लाके आपको नहीं दिखाना चाहती थी तो मैं अलग-अलग स्क्रीन कर किया है। ये देखिए वही का वही सब आपको वो दिखा रही हूँ। 4100 का प्राइस हमने क्या डिसाइड किया था कि अगर प्राइस 4100 आ जाता है तो प्राइस एटलीस्ट 75 तो होगा। तो प्राइस क्या आया ये देखिए, जब मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया तब प्राइस क्या था 4117। तो जो 4100 का हमारा एक्सपेक्टेशन था, तो क्या हुआ, प्राइस ज़्यादा हुआ कि कम हुआ? आ गया ना, वही 8990 का प्राइस था, यहाँ पे आ गया एक सौ आठ नौ। हमने तो फिर भी टाइम वैल्यू डिप्रिशिएट करके 75 पकड़ी थी। अब यहाँ पर अगर हम प्रॉफिट बुक कर लेते हैं तो, तो ये जो तरीके से हम काम करते हैं, हम बड़ा प्रॉफिट होल्ड करके लेके जा सकते हैं। तो long built up plus highest put open interest, इसके साथ अगर हम काम करें तो कोई प्रॉब्लम। और इसी तरह से हम Target भी निकाल सकते हैं। Stoploss हमने डिफाइन किया है खुद के लिए। कितनी बार मुझसे लोग कहते हैं भाई Stoploss नहीं होता, हम नहीं लगा पाते। क्यों भाई, ऐसी क्या बात है कि Stoploss नहीं लगा सकते? बोले नहीं होता। अच्छा तो चलिए मैं आपसे एक बात पूछती हूँ, आपके बच्चे पॉकेट मनी मांगते हैं, बोलते हैं कि हमको इस महीने 5000 नहीं 10,000 दीजिए, अगले महीने कहेंगे दस हज़ार नहीं बीस हज़ार की पॉकेट मनी दीजिए। वो ख़त्म करके वापस उसी महीने में दस पाँच दिन के बाद आएंगे और बीस हज़ार दीजिए। क्या कहेंगे आप? भाई इतना पैसा कहाँ खर्च करता है? अगर वो भी खर्च करके फिर आ गया, फिर कहता है बीस हज़ार दो, तो क्या आप देंगे? एक, एक बार दे देंगे, दो बार दे देंगे, तीन बार दे देंगे और कहेंगे भाई देख ऐसा है, मैंने तुमको पॉकेट मनी दे दिया, इससे ज़्यादा मैं नहीं दूंगा और तुम्हारा जो भी काम है इसी में तुमको चलाना पड़ेगा। कुछ एक को लोग को छोड़ के करीब करीब सब यही कहेंगे। मैं ये नहीं कहती कि सब लोग ये कहेंगे, बट कुछ लोगों को छोड़ के। इतना स्ट्रिक्ट बच्चों के साथ क्यों हो? क्यों कि नहीं तो वो पैसे की वैल्यू नहीं समझेंगे और सारा पैसा ख़त्म कर सकते हैं। तो आप क्या कर रहे हो? आप भी मार्केट के साथ ये कंडीशन कर लो, भाई इस महीने इतना ही लॉस मिलेगा, अगर मेरा लॉस हुआ तो, अगर इससे ज़्यादा लॉस हुआ तो मैं ये मंथ में trading नहीं करूँगा, जो होगा देखा जाएगा। अगर यही स्ट्रिक्टनेस हम अपने में ले आए तो कैसा रहेगा? हमारे पे आ बात आती है तो क्या हमें हर चीज़ की परमिशन है, और बच्चों पे बात आती है तो सारे रिस्ट्रिक्शंस उनके लिए। इसलिए मैं ये नहीं कहूँगी कि बच्चों पे से रिस्ट्रिक्शन हटा दीजिए, मैं ये कहूँगी कि खुद पे भी वही रिस्ट्रिक्शन डालिए कि इससे ज़्यादा पैसा नहीं दूंगा मार्केट में या नहीं दूंगी मार्केट में। हाँ, प्रॉफिट आ गया उसमें से ले जाओ, मुझे घर तो पैसा देना ही पड़ेगा, नहीं देंगे तो घर पर जवाब क्या देंगे। सो, देखिए यही एक तरीका है कि Option Chain से ही आप सब कुछ निकाल सकते हो, Stoploss और target. अब मैं एक और चीज़ इसमें आपको बताती हूँ। यहाँ पर मैंने आपसे एक बात कही थी कि मैंने तीस रुपये का ऑप्शन खरीदा, दस रुपये का Stoploss, राइट। अच्छा, मैंने फोर्टी रुपीज़ का रिस्क लिया था। जब मैंने कैश में कॉल बनाई तो मैंने Stoploss कितना डाला, थर्टी नाइन हंड्रेड मीन्स फोर्टी रुपीज़ का Stoploss था। मतलब अगर प्राइस नीचे जाता है तो वो कॉल और भी ओटीएम हो जाएगा फोर्टी वन हंड्रेड वाला। चालीस रुपये का जो मेरा Stoploss है ये चालीस रुपया और ओटीएम हो जाता है, मतलब फोर्टी वन हंड्रेड का फोर वन फोर ज़ीरो होता है। हो गया ना चालीस रुपया ओटीएम। तो क्या प्रीमियम है, ट्वेंटी थ्री हाफ।
मैंने क्या Stoploss लगाया? ट्वेंटी। क्या हुआ? Option Chain ने ही मुझे बता दिया कि क्या Target हो सकता है, क्या Stoploss हो सकता है। क्या इस बेस पे मैं अपनी सारी strategies, सारे कैलकुलेशंस पहले से बना के तैयार कर सकती हूँ? बिल्कुल कर सकती हूँ। अगर मैं पुट बाय कर रही हूँ तो जिस तरह से मैं कॉल ऑप्शन देख रही हूँ उसी तरह से पुट ऑप्शन देखूंगी। अब यही चीज़ अगर राइटर्स देखना चाहें, अगर आप राइटिंग करते हो, राइटर बन के देखना चाहें तो मैं वो भी बता देती हूँ। तो एज अ राइटर मैं फिफ्टी टू फिफ्टी का पुट थर्टी नाइन हंड्रेड का सेल कर दूंगी। Stoploss क्या होगा? अगर प्राइस नीचे जाएगी तो मेरा Stoploss हो जाएगा। जैसे मैंने फोर्टी रुपीज़ लिया तो इसका फोर्टी रुपीज़ कितना आता है नीचे, थर्टी फोर थर्टी। तो मेरा Stoploss क्या था? फोर्टी रुपीज़। अब यहाँ पे मुझे नीचे नहीं जाना है, यहाँ मुझे ऊपर आना है, higher side of the premium. तो फोर्टी रुपीज़ क्या हुआ? थ्री नाइन फोर जीरो, सत्तर रुपया, अगेन ट्वेंटी रुपीज़, तो वही ट्वेंटी रुपीज़ मेरा Stoploss होगा। तो सत्तर रुपये का मेरा Stoploss हो जाएगा और Target जितना वो ऊपर जाएगा, सौ रुपया ऊपर गया तो सौ रुपये नीचे का जो Target है वो मेरा बन जाएगा, राइट। इस तरह से मैं राइटिंग में भी बना सकती हूँ। इसी तरह से जब मैं पुट बाइंग के कैलकुलेशन करती हूँ तो वो भी बना सकती हूँ और कॉल राइटिंग के भी बना सकती हूँ। Option Chain अपने आप में एक बहुत बड़ी किताब है, अपने आप में ही नॉलेज की और trading की किताब है जिसको आप देख सकते हो। इसको डिकोड कीजिए और इसी में Stoploss, Target सब कुछ छुपा हुआ है, देखिए और उसी के अकॉर्डिंग trade कीजिए। Option Chain सब कुछ बताता है।
क्या आप भी Jyoti Budhia Mam से एंड टू एंड trading पढ़ना चाहते हैं? If yes, then I have something very exciting to share with you. हमने Jyoti Budhia Mam के साथ रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है दी Jyoti Budhia लर्निंग पाथ। इस लर्निंग पाथ में आपको jyoti ma'am के सभी कोर्सेज का एक्सेस वन गो में मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस लर्निंग पाथ में technical analysis, options trading, open interest based trading और ma'am के बाकी सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं। And you know the best part, अगर आप इंडिविजुअली इन कोर्सेज को बाय करते हैं तो आपकी फीस कुछ 1600 टू 2000 के बीच होंगी। But if you buy this learning path, you'll get it for only 999. Isn't that exciting? तो आज ही इस लर्निंग पाथ को सब्सक्राइब कीजिए और jyoti ma'am से trading सीखिए। Now let's get back to the video.
तो फ्रेंड्स, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो कि आपको टेक्निकल्स या ऑप्शंस में और किस टाइप के वीडियोस चाहिए।
मैं जब भी फ्री टाइम मिलता है आपके लिए वीडियोस रिकॉर्ड करूँगी। काफ़ी कर चुकी हूँ जो एडिटिंग में चल रहे हैं और चलते रहेंगे, रेगुलरली अपलोड होते रहेंगे। आप मांगोगे हम देंगे, जो नॉलेज मांगोगे मैं पूरी कोशिश करूँगी वो सारे वीडियोस आपके लिए बनाने की। और सबसे बड़ी बात, आप जिस वीडियो को लाइक करेंगे तो मुझे भी पता चलेगा कि इसमें मुझे एडवांस टॉपिक क्या बनाना है और कौन से टॉपिक पे उससे भी ज़्यादा एडवांस बनाते जाऊं और उसी को डीप करते जाऊं, जिससे क्या है कि नॉलेज पे नॉलेज मिलती जाए। और उस नॉलेज से मैं इतना ही चाहती हूँ कि लॉसेस कम हो जाएं और प्रॉफिट मार्जिन बढ़नी शुरू हो जाए। अल्टीमेटली बैलेंस शीट जो है प्रॉफिट में आ जाए। मैं एक करोड़ों की अरबों की प्रॉफिट तो नहीं एक्सपेक्ट करती हूँ किसी से भी, क्योंकि वो आने से दिमाग ख़राब हो जाता है ऑनेस्टली। बट इतना चाहती हूँ कि अगर हम कंसिस्टेंट इनकम के लिए यहाँ पर आए हैं तो हमें कंसिस्टेंट इनकम मिले। जब हम यहाँ पे आते हैं तो हमारा एक ही इंटेंशन रहता है कि मेरा घर चल सके, मैं एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन जाऊं और मैं उतना कमा लूं कि मेरा घर आराम से चले, मेरा सारा काम आराम से चले। तो उसी के लिए मैं ये बता रही हूँ। बट अगर आप जॉब कर रहे हो तो डेफिनेटली जॉब छोड़ के आप इसमें नहीं आओगे, जॉब के साथ साथ करेंगे, बिकॉज जॉब जो है वो एक तरह की सिक्योरिटी है, मार्केट एक दिन की भी सिक्योरिटी नहीं है। अगर आप गलत हो गए सब कुछ ले जाएगा, उससे ऊपर ले जाएगा। जॉब में ऐसा नहीं है। तो इसलिए जॉब मत छोड़िएगा, इसके साथ साथ इसे ट्राई कीजिए और डिसिप्लिन के साथ, Stoploss के साथ, अपने पैसों पे कंट्रोल रखिए। आपका ही पैसा है, प्रॉपरली मैनेज करिए। Thank you very much.